Hi friends, मैं चंदन स्वागत करता हूं आपका Technical gyan sikhte raho यूट्यूब चैनल पे। इस video में मैं आपको बताऊंगा Oppo mobile में private safe पर fingerprint lock Kaise lagaen. तो चलिए शुरू करते हैं। तो उसके लिए आपके Oppo mobile में fingerprint lock सेट होना चाहिए, या अगर जो नहीं सेट है तो पहले आप सेट कर लीजिए। सेट है तो पर भी आपको अपने मोबाइल के सेटिंग को ओपन करना है, नहीं भी सेट है तो पर भी आपको सेटिंग को ओपन करना है। जैसे मैं अपने इस Oppo mobile का सेटिंग को ओपन करता हूँ। सेटिंग ओपन करेंगे तो इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो उसके बाद आप स्क्रॉल करके नीचे की ओर करिए और उसके बाद आप यहाँ पासवर्ड एंड बायोमेट्रिक्स के ऑप्शन पर क्लिक करिए और उसके बाद इस तरह का इंटरफेस आ गया। देख सकते हैं मेरे में पहले से ही fingerprint सेट है, इसलिए यहाँ पर इस तरह से fingerprint का ऑप्शन आ रहा है। अगर जो आप में fingerprint lock सेट नहीं रहेगा तो आपको यहाँ ऐड fingerprint का ऑप्शन मिलेगा। तो आप ऐड fingerprint के ऑप्शन पर क्लिक करके आप fingerprint के पास उंगली सटा सटा के fingerprint lock सेट कर लीजिए। तो मेरे में पहले से ही सेट है, इसलिए यहाँ पर इस तरह से fingerprint का ऑप्शन आ रहा है। तो मैं इस fingerprint ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करेंगे तो आपका मोबाइल का लॉक एक बार मांगेगा। मैं अपने मोबाइल का लॉक यहाँ पर डाल देता हूँ। देख सकते हैं लॉक डाल दिया तो इस तरह का इंटरफेस आ गया। अगर जो आप fingerprint lock सेट करेंगे तो पर भी इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो जब इस तरह का इंटरफेस आएगा तो आपको यहाँ यूज fingerprint फोर का ऑप्शन मिलता है। तो आप यहाँ यूज fingerprint फोर के ऑप्शन पर क्लिक करिए और उसके बाद इस तरह का इंटरफेस आ गया। देख सकते हैं यहाँ पर आपको private safe का ऑप्शन मिल जाता है। तो आपको यहाँ पर क्लिक करके ये सेटिंग को आपको ऑन करना है। तो मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ और उसके बाद मेरा private safe का पासवर्ड मांग रहा है। तो जो भी आपका ऐप लॉक या private safe का जो भी पासवर्ड है वो आप डाल दीजिए। ऐप लॉक और private safe दोनों का पासवर्ड एक ही होता है। तो जो भी आपका private safe का पासवर्ड है वो आप डाल दीजिए। देख सकते हैं मेरे से private safe का पासवर्ड मांग रहा है, तो मैं अपना private safe का पासवर्ड यहाँ पर डाल देता हूँ। अगर जो आपका private safe या ऐप लॉक का पासवर्ड सेट नहीं किया हुआ तो पहले सेट करने का ऑप्शन आएगा। मेरे में पहले से ही सेट था तो मैं यहाँ पर डाला private safe का पासवर्ड। तो देख सकते हैं अब private safe में fingerprint ऑन हो चुका है। देख सकते हैं ये सेटिंग ऑन हो गया। अब हम private safe को fingerprint से भी ऑन कर सकते हैं, fingerprint से भी हम ओपन कर सकते हैं। जैसे मैं अब आपको दिखा देता हूँ, private safe पर मैं क्लिक करता हूँ और मैं fingerprint के पास अपना फिंगर सटाता हूँ, जो मेरा fingerprint सेट है। जैसे मैं सटाया, जैसे मैं सटाया तो देख सकते हैं fingerprint से खुल गया। हम चाहे तो यहाँ पर ये जो है इंटर पासवर्ड, इंटर पासवर्ड पर क्लिक करके जो मेरा private safe का पासवर्ड है उससे भी हम खोल सकते हैं, या जो मैं fingerprint ऑन किया हूँ private safe में सेट किया हूँ fingerprint से भी हम देख सकते हैं खोल सकते हैं। देख सकते हैं खुल गया private safe. तो इस तरह से आप Oppo mobile में private safe पर fingerprint lock भी लगा सकते हैं।